शुभ प्रभात बच्चों, आज हम लोग Model Activity Compilation Final 2021 class five का आवर एनवायरनमेंट से संबंधित क्वेश्चन आंसर समझेंगे। पहला है, सही उत्तर चुने। कंधे से कोहनी तक फैली हड्डी है। यहाँ पर चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें हम ह्यूमरस में टिक करना है, चुन करके उत्तर लिखना है। एक दो, जंगली जानवर का एक उदाहरण है। यहाँ चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें लोमड़ी जो है, लोमड़ी को टिक करना है, यह जंगली जानवर है। एक का तीसरा, वह जानवर जो अकशेरुकी है, माने जिसके शरीर में हड्डी नहीं है, तो यहाँ चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें केचुआ होगा। एक का चौथा, पश्चिम बंगाल में चाय की खेती की जाती है, तो इसका उत्तर होगा चार ऑप्शन में से सी होगा, उत्तर में पहाड़ी क्षेत्र। एक का पांचवा, समुद्री मछली है, इसमें भी चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका उत्तर होगा डी सार्डिन। एक का छठा, सर्वपल्ली राधाकृष्णन का जन्मदिन मनाया जाता है, चार ऑप्शन दिया हुआ है, तो ये सही होगा, शिक्षक दिवस के रूप में हम मनाते हैं। दूसरा, रिक्त स्थान भरें। दूसरा का दो, स्वतंत्रता सेनानी सूर्य सेन को द हीरो ऑफ चिटागोंग के नाम से जानते हैं। स्वतंत्रता सेनानी सूर्य सेन को द हीरो ऑफ चिटागोंग कहा जाता था। दूसरा का तीसरा, एक बारहमासी नदी का नाम है, तो बारहमासी नदी का नाम गंगा है। तीसरा, सही कथन के लिए टिक और गलत कथन कथन के लिए क्रॉस का चिन्ह लगाएँ। तीसरा का एक, मानव बुद्धि एक संसाधन है। तीसरा का दो, दीघा के आसपास के क्षेत्रों में बहुत अधिक काजू की खेती होती है, यह सही है, तो इसमें टिक कर देंगे। तीसरा का तीन, प्रीतिलता <clears throat> वादेदार गांधी बूढ़ी के नाम से प्रसिद्ध थी। चार, बाएँ और दाएँ स्तंभ को मिलाना है, तो चार का एक है जलदापाड़ा, तो जलदापाड़ा से हम लोग डॉल्फिन ए और डी गैंडा से मिलाएँगे। चार का दो खड़गपुर है, इसको जो है आई I T से मिलाएँगे। चौथा का तीन है विष्णुपुर, तो इसको जो है टेराकोटा से मिला मैच करेंगे। और पाँच का एक का उत्तर है बीसीजी वैक्सीन का उपयोग हमें किस बीमारी के प्रति प्रतिरक्षित करने के लिए किया जाता है? तो बीसीजी वैक्सीन का उपयोग टीबी बीमारी के प्रति प्रतिरक्षित करने के लिए किया जाता है। रोग का नाम क्षय रोग ट्यूबरकुलोसिस है। पाँच का दो, कौन सा अंग हमारे शरीर में रक्त पंप करता है? तो हृदय हमारे शरीर में रक्त पंप करता है। पाँच का तीन, किस प्रकार की मिट्टी में रेत और मिट्टी की मात्रा लगभग समान होती है? तो दोमट मिट्टी में रेत और मिट्टी की मात्रा लगभग समान होती है। पाँच का चार, स्टेथोस्कोप का आविष्कार किसने किया? तो स्टेथोस्कोप का आविष्कार फ्रांस के चिकित्सक रेवे लैनेक ने 1816 में किया। छः का एक, ऐसे दो रासायनिक अभि अभिक्रियाओं का उदाहरण दीजिए जिनसे आप परिचित हैं। तो इसका उत्तर होगा लोहे में जंग लगना और दूसरा दूध का दही में बदलना रासायनिक अभिक्रियाओं का उदाहरण है। छः का दो, आप वर्षा से एकत्रित जल का उपयोग कैसे कर सकते हैं? तो इसका उत्तर हो गया वर्षा से एकत्रित जल कपड़ा धोने, बर्तन धोने तथा पौधों की सिंचाई में करते हैं। छः का तीन, रासायनिक कीटनाशकों के अधिक उपयोग से क्या नुकसान होता है? तो रासायनिक कीटनाशक कोशिकाओं को नष्ट करती है, इसीलिए इसका अधिक उपयोग ठीक नहीं है। छः का चार, दामोदर घाटी निगम डीवीसी की स्थापना क्यों की गई? तो दामोदर घाटी निगम डीवीसी की स्थापना बिजली उत्पादन के लिए की गई। सिक्स का फाइव, सुंदरबन की मिट्टी की दो विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। तो सुंदरबन की मिट्टी की दो विशेषता, पहला यह क्षारीय होती है और दूसरा पानी का अंश बहुत ज़्यादा होता है।
सिक्स का सिक्स, लगभग विलुप्त हो चुकी मछलियों के संरक्षण के लिए क्या उपाय किए जा सकते हैं? तो उत्तर होगा, लगभग विलुप्त हो चुकी मछलियों के संरक्षण के लिए अवैध शिकार रोकना होगा। दूसरा, जलाशय का विकास करना होगा। तीसरा, मत्स्य बीज छोड़ना होगा। सात, सेवन नंबर का है, दो या तीन वाक्यों में उत्तर देना है। तो पहला है, मिट्टी कैसे बनती है? तो चट्टान गर्मी और ठंडी पाकर छोटे छोटे टुकड़े में टूटती है। वायु और हवा इसे सूक्ष्म टुकड़े में बदलते हैं। ह्यूमस मिलकर मिट्टी का निर्माण करती है। सात का सात का एक मिट दो, पर्वतों पर बर्फ क्यों जमा जम जाती है? तो उत्तर होगा, पर्वतों की ऊंचाई अधिक होती है, वहाँ जल ठंडी पाकर जल जलवाष्प ठंडी पाकर जल फिर बर्फ में बदल जाती है। सात का तीन, हम गणतंत्र दिवस क्यों मनाते हैं? तो पंद्रह अगस्त को हमारा देश आज़ाद हुआ था और उस दिन से हम लोग जनता का शासन गणतंत्र दिवस मनाते हैं। कृपया आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब कर लेने से सभी विषयों के परीक्षा में आने वाले लेसन्स का क्वेश्चन आंसर आपके पास समय से पहले पहुंच जाएगा। सभी क्वेश्चंस आंसर समझाया गया है। यदि आपका बच्चा प्रतिदिन इस वीडियोज को समझकर पीछे पीछे बोलता है तो निश्चित ही अपने क्लास में फर्स्ट डिवीज़न का मार्क्स पाएगा। Thank you for watching this video.